Hello everyone, welcome to my channel Priyanka vlog and cooking. आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ palak paneer की बहुत ही आसान सी रेसिपी। बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में उतनी ही ये चटपटी और स्वादिष्ट है। तो चलिए बिना देर किए अपनी रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो ना तो आगे बढ़ने से पहले इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरीके की यमी रेसिपीज़ मैं आप लोगों को शेयर कर सकूँ। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे palak paneer बनाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए होगा पानी। तो एक बड़े से पतीले में मैंने ढेर सारा पानी बॉईल होने रखा है और इसी के साथ मैंने साइड में आइस क्यूब वाला पानी भी तैयार कर लिया है, यानी ठंडा पानी हमको चाहिए चिल्ड एकदम। तो यहाँ पे पानी हमारा बॉईल हो रहा है, तो अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पालक इसके अंदर ऐड करेंगे। तो याद रखिएगा पालक को बॉईल करने से पहले इसको अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिएगा ताकि सारी जो इसकी मिट्टी है वो निकल जाए और इसको हम पानी के अंदर डिप कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक किलो जितना पालक लिया है और पालक जैसे ही आप खौलते हुए पानी में ऐड करोगे ना तो ये श्रिंक हो जाएगा, कम हो जाएगा और इसका जो वेट है वो कम हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने एक किलो पालक ले लिया है और इसको अच्छे से दबा देना है पानी के अंदर ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो गर्म पानी के अंदर पालक को हमको कम से कम दो से तीन मिनट तक के लिए पकाना है। तो इसको मैंने एक बार फ्लिप कर दिया है ताकि चारों तरफ से पालक अच्छे से पक जाए। मैंने यहाँ पे पालक के स्टेम को भी रखा है, आप चाहे तो डिस्कार्ड कर सकते हैं। तो जब तक हमारा पालक यहाँ पे बॉईल हो रहा है तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सर के जार में पंद्रह से बीस कलियाँ ले ली हैं लहसुन की, पाँच से छः हरी मिर्चें ली हैं और एक इंच टुकड़ा अदरक का लिया है। तो यहाँ पे इसको हमको पीसना है बिना पानी के, यानी अदरक लहसुन का और मिर्ची का पेस्ट बनाना है। palak paneer में लहसुन का टेस्ट अच्छा लगता है इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा साइड पे रखें, बाकी मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक इंच टुकड़ा अदरक का। तो इतना क्वांटिटी मैंने एक किलो पालक के लिए लिया है। पालक बॉईल होने के बाद ये हाफ़ हो जाएगा, यानी हाफ़ के जी के मेजरमेंट से मैंने ये मसाला लिया है। अब इसको मैं पीस लेती हूँ। तो अभी हमको यहाँ पे पालक को पकाते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। पालक हमारा अच्छा पक चुका है, सॉफ्ट हो चुका है, सारा कच्चापन इसका ख़त्म हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक बड़े छन्ने से छान लेंगे, यानी पानी जितना भी है इसका एक्सेस वो निकल जाना चाहिए। और इसको डायरेक्टली हमने जो ठंडा पानी तैयार करके रखा था उसके अंदर हमको डिप करना है। तो सारा पालक मैं इसमें डाल देती हूँ। ठंडे पानी में पालक डालने से क्या होगा, इसका cooking जो है वो यहीं पर रुक जाएगा और पालक का कलर जो है वो मेंटेन रहेगा। तो इसको अच्छी तरीके से हम पानी में डुबाकर इसको साइड में रख देते हैं। अभी इसको पानी के अंदर ही रहने देंगे। तो यहाँ पे हमारा लहसुन मिर्ची और अदरक का पेस्ट भी तैयार है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पर गर्म होने के लिए और यहाँ पे मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच जितना देसी घी। palak paneer को देसी घी में ज़रूर बनाइएगा, बड़ा ही टेस्टी लगता है। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ इसमें दो चम्मच जितना cooking ऑयल। देसी घी या फिर बटर के साथ अगर आप काम कर रहे हो तो उसमें cooking ऑयल थोड़ा सा ज़रूर डालें, इसकी वजह से ये जलता नहीं है। तो यहाँ पे घी हमारा गर्म हो गया है, मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो तेज पत्ता, और चार छोटी इलायची, चार से पाँच लौंग लिया है और दस दाने काली मिर्च के और थोड़ा सा ज़ीरा। घी हमारा अच्छा गर्म हो गया है तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जितना जीरा। जीरा इसमें थोड़ा ज़्यादा जाता है तो एक चम्मच जितना मैंने यहाँ पे ज़ीरा डाल दिया है और इसी के साथ तेज़ पत्ता भी ऐड कर दिया है और बाकी के खड़े मसाले भी हम इसके अंदर बारी बारी से ऐड कर देंगे। तो जो भी हमने खड़े मसाले डाले थे इसको कुछ एक मिनट जैसा पका लेना है या फिर जब तक ये स्प्लटर नहीं हो जाते। तो यहाँ पे खड़े मसाले अच्छे से हमारे पक चुके थे, अच्छा अरोमा रिलीज़ हो रहा है। तो अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को एकदम फाइनली चॉप कर लिया है। इसको फाइनली चॉप करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए मैंने कितना बारीक एकदम चॉप किया है, क्योंकि हम इसको पीसेंगे नहीं इसलिए हम इसको फाइनली चॉप करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहें तो कट करने के बजाय आप इसको ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो हमको इसको ट्रांसलूसेंट होने तक या फिर इसका सारा कच्चापन निकल जाने तक इसको पका लेना है। यहाँ पे प्याज को बराबर चलाते हुए हमको पका लेना है और यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अगर आप इस स्टेज पे नमक डालने में कंफर्टेबल नहीं हैं तो बिल्कुल ना डालें। इसको पक जाने के बाद यानी 90 परसेंट जब सब्ज़ी आपकी पक जाए तब भी आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नमक डालने से बस ये होता है कि आपका जो प्याज पकाने का प्रोसेस है वो कम टाइम में पक करके तैयार हो जाता है।
जब तक हमारा प्याज पक रहा है हम पालक की प्योरी कर लेते हैं। पीसने के लिए इसको कुछ नहीं करना है, बस पानी में से निकाल देना है। जितना पानी हो सके उतना छान दीजिए और उसको जार में हम डाल देंगे। तो यहाँ पे बस मैं एक क्यूब आइस का डाल रही हूँ। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि पालक हमारा ऑलरेडी ठंडे पानी में हमने डिप करके रखा था। तो अभी हम इसकी प्योरी कर लेते हैं।
तो जिस तरीके से हमने पालक को प्रोसेस किया है और उसके बाद इसको पीस लिया है हमने आइस क्यूब डालकर, उसकी वजह से आप देख सकते हैं रिज़ल्ट, पालक की प्यूरी हमारे कितने परफेक्ट कलर से बन करके तैयार हुई है। तो यहाँ पे हमारे प्याज को पकाते हुए हमको दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये प्याज जो है वो अच्छा ट्रांसलूसेंट हो गया है। मैं आपको इसका कलर दिखा देती हूँ। ये देखिए एकदम ये कैरामलाइज हो चुका है और ये इसका सारा कच्चापन ख़त्म हो गया है। तो अभी स्टेज पे हमने जो थ्री जी पेस्ट यानी जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट बनाया था वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट डालने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसको पकाना है हमको अच्छी तरीके से। सारा कच्चापन इसका ख़त्म हो जाना चाहिए और ये लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए, इतना हमको इसको पकाना है। तो प्याज के अंदर हमने जो जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला था उसको पकाते हुए मुझे यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये देखिए यहाँ पे इसका कलर जो है वो लाइट गोल्डन ब्राउन जैसा होने लग गया है। तो ये बहुत ही परफेक्ट स्टेज है, हम इसमें अब डाल देंगे डेली रूटीन के मसाले। तो जिसके लिए यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच लिया है हल्दी पाउडर और दो छोटा चम्मच भर के मैंने लिया है धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और ये किचन किंग मसाला है, एक चम्मच भर के मैं डाल रही हूँ। इससे खुशबू और टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे डाल दिया है आधा छोटा चम्मच इतना गरम मसाला पाउडर। इन सभी मसालों को डाल करके अच्छे से एक स्टर दे देंगे, गैस का फ्लेम एकदम स्लो कर देंगे और इसके ऊपर मैं एक स्प्लैश पानी का डाल दूँगी ताकि जो मसाले का टेम्परेचर है वो कम हो जाए, वो जले ना। तो यहाँ पे इसको पानी डालने के बाद अच्छा सा स्टर दे देंगे और इसको कुछ एक या डेढ़ मिनट जैसा पका लेंगे। तो यहाँ पे हमारा मसाला पक चुका था तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है कसूरी मेथी एक से दो चम्मच जितना और इसको डाल के अच्छे से हम मिक्स करके पका लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा खुशबू और टेस्ट बदल जाता है, बिल्कुल एकदम रेस्टोरेंट जैसा। तो यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर ले लिया है। यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर को फाइनली चॉप करके इसके अंदर डाल दिया है। तो अभी हम मसालों के साथ में टमाटर को पका लेंगे। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम हम स्लो करके इसको ढक करके पकाएँगे ताकि सारे जो फ्लेवर्स हैं आपस में मिल जाएँ। तो यहाँ पे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है सारे मसालों को टमाटर के साथ। गैस का फ्लेम स्लो कर दिया है। अब इस पर मैं ढक्कन लगा रही हूँ और इसको मैं दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो यहाँ पे टमाटर के साथ मसालों को पकाते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं। ढक्कन खोल के देख लेते हैं। ये देखिए, अभी गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे फुल पे कर दिया है। टमाटर हमारे अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं, मशी हो गए हैं। तो जो हमारा टमाटर वाला मसाला है वो अच्छे से मशी हो गया है, पक चुका है। तो अब इस स्टेज पे मैं यहाँ पे डाल रही हूँ घर की मलाई है ये। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी डाला है, इसका वेट है 200 ग्राम। तो आप चाहें तो मलाई के बदले जो मार्केट में फ़्रेश क्रीम मिलता है वो भी ऐड कर सकते हैं, मेज़रमेंट सेम रहेगा। और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और जब तक कि सारा फैट ऊज़ आउट नहीं हो जाता इसको हम पका लेंगे। इसको पकाने में दो से तीन मिनट जितना ही लगता है और इसकी वजह से सब्ज़ी अच्छी हमारी रिच हो जाती है।
तो यहाँ पे मलाई डाल के पकाते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो हमने पालक का प्योरे बना के रखा है वो इसके अंदर हम डाल देंगे। जो भी एक्स्ट्रा है इसको भी हम स्क्रेप कर लेंगे और इसके अंदर ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा इसके अंदर पानी डाल के इसको वॉश करके इसके अंदर हमने डाल दिया।
पालक का प्यूरे डालने के बाद इसको बराबर चलाते हुए पकाना बहुत ज़रूरी है। पाँच मिनट के लिए पकाना है और चलाना ना भूलें, नहीं तो बहुत छींटे उड़ते हैं। तो यहाँ पर पालक को पकाते हुए मुझे पाँच से सात मिनट हो गए हैं। पालक का प्योरे हमारा अच्छी तरीके से पक चुका है। आप देख सकते हैं साइड से फैट ऊज़ आउट हो रहा है, यानी ये साइन है हमारा पालक पक चुका है। तो अब इस स्टेज पे मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पनीर के क्यूब्स। मैं यहाँ पे इसको प्लेन ही डाल रही हूँ, आप चाहें तो फ्राई करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो पालक बॉईल किया था वो एक किलो था, जो कि श्रिंक होने के बाद यानी बॉईल होने के बाद हाफ़ के जी रह गया था। तो उसी हिसाब से मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी पनीर डाला है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा जैसा आपको पसंद हो वैसा कर सकते हैं।
तो पनीर डालने के बाद इसको एक से डेढ़ मिनट तक हमको बराबर चलाते हुए पका लेना है। तो पनीर डालने के बाद मैंने इसको ढक्कन लगा करके दो से तीन मिनट तक के लिए पकने के लिए छोड़ दिया था। तो यहाँ पे पनीर डाल के पकाते हुए मुझे डेढ़ से दो मिनट हो गया था। तो इसको अभी खोल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारा पनीर जो है वो अच्छे से प्योरे के साथ में मिक्स हो गया है। तो अब इस स्टेज पे मैं यहाँ पे गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आप रोटी या नान या पराठा के साथ खा रहे हो तो इसको थिकर साइड पे रख सकते हो। अगर आप चावल के साथ लेने वाले हो तो इसको थोड़ा सा थिन रखना चाहिए। तो इसीलिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ गर्म पानी। तो इन टोटल मैंने यहाँ पे आधा कप से पौना कप जितना पानी डाला था। आप अपने हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। ये ठंडी होने के बाद थोड़ी सी थिक हो जाती है, तो उस हिसाब से आप पानी एडजस्ट करके इसको डालें। तो यहाँ पे मैंने इन टोटल बताया कि आधा कप से लेकर के पौना कप जितना पानी डाला था और इसको अब ढक्कन लगा करके हम दो से तीन मिनट तक के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पर palakpaneer की सब्ज़ी को पकते हुए हो गए हैं दो से तीन मिनट जितना और हम अब ढक्कन हटा करके इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया तेल ऊज़ आउट हो गया है, सब्ज़ी हमारी अच्छी पक गई है और इसको हम अच्छा सा एक स्टर दे देते हैं और मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया ये परफेक्ट एकदम हमारा सब्ज़ी बन करके तैयार हो गया है। तो गैस का फ्लेम मैं कर देती हूँ बंद और कर लेती हूँ इसकी प्लेटिंग। सो देखिए फ्रेंड्स, हमारी तो ये गर्मा गर्म palakpaneer की सब्ज़ी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, वो भी बहुत ही आसानी से हमने बना करके तैयार कर ली है। अगर आपको भी मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आप बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं होंगे और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट में शेयर करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर मेरा ये छोटा सा एफर्ट आपको ज़रा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।